हेलो दोस्तों, welcome back to the channel. उम्मीद करता हूँ काफ़ी ज़्यादा अच्छे होंगे। आज इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं tata Curvv के Pure Plus variant यानी कि second base model के बारे में। कल मैंने आप लोगों के साथ Tata Curvv के base model यानी कि स्मार्ट वेरिएंट की कंप्लीट डिटेल शेयर कर दी थी। If in case अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं चेकआउट किया तो चैनल पर जाकर चेकआउट कर सकते हैं। अब Tata Curvv आइस यानी कि पेट्रोल और डीजल मॉडल्स की प्राइसिंग अभी तक रिवील नहीं की गई है। इसकी जो प्राइसिंग है वो सेकेंड सितंबर को आने वाली है। कल tatamotors ने Tata Curvv EV को ही सिर्फ लॉन्च किया था और Tata Curvv आइस यानी कि पेट्रोल और डीजल मॉडल्स को सिर्फ रिवील किया गया था। अब आज इस वीडियो के अंदर हम लोग कंप्लीट डिटेल के अंदर बात करेंगे इसके second base model के बारे में। और अगर आप लोग कंसीडर कर रहे हैं Tata Curvv लेने के लिए तो ये मॉडल आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है देखना, क्योंकि इसके अंदर आपको हर एक चीज़ मिल जाती है। इस वीडियो के अंदर मैं बात करूंगा इसके Color Options के बारे में, इंजन के बारे में, Exterior के बारे में, Interior के बारे में, Features के बारे में, हर एक चीज़ इस वीडियो के अंदर मैं बताने वाला हूं। सो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। सबसे पहले बात करते हैं कि अगर आप Pure Plus variant ले रहे हैं तो यहाँ पर आपको कौन-कौन से Color Options मिल जाते हैं। अब Pure Plus के साथ में यहाँ पर आपको दो Color Options की चॉइस और ऐड हो जाती है अगर आप कंपेयर करेंगे इसको स्मार्ट वेरिएंट से। स्मार्ट वेरिएंट के अंदर आपको दो Color ऑप्शन मिलते हैं, बट यहाँ पर आपको चार मिलते हैं, वाइट, ग्रे, रेड और ब्लू। तो जो रेड और ब्लू कलर ऑप्शन है वो यहाँ पर एक्स्ट्रा ऐड ऑन हो जाता है। उसके बाद में अगर बात करें इसके इंजन ऑप्शन और ट्रांसमिशन ऑप्शन की, तो ये जो Pure Plus variant है यहाँ पर आपके पास चॉइस ऐड हो जाती है, यानी कि अगर आप ऑटोमेटिक लेना चाह रहे हैं तो वो ऑप्शन की चॉइस यहाँ से ऐड हो जाती है, जबकि स्मार्ट वेरिएंट के अंदर आपको ऑटोमेटिक ऑप्शन नहीं मिलता। तो यहाँ पर अगर आप Pure Plus ले रहे हैं तो आपको 1.2 लीटर का रेवोट्रॉन इंजन के साथ में, अ, जो 6 स्पीड मैनुअल है वो भी मिलेगा, साथ में 7 स्पीड डीसीए भी मिलेगा, यानी कि ऑटोमेटिक मिल जाएगा। डीजल इंजन भी आपको यहाँ पर मिल रहा है 1.5 लीटर का क्रायोजेट, जिसके साथ में आपको 6 स्पीड मैनुअल मिलेगा और 7 स्पीड डीसीए मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको टोटल 4 चॉइस मिल जाती है इंजन और ट्रांसमिशन ऑप्शन की। तो ये चीज़ आप यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा सही ऑफर की गई है। अब बात आती है इसके Features के बारे में। देखिए इस वेरिएंट के अंदर आपको जो स्मार्ट के अंदर Features मिलते हैं ना, जो मैंने आपको लास्ट वीडियो के अंदर बताए थे, वो सारे Features आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। मैं यहाँ पर एक, अ, इमेज ऐड कर देता हूँ, तो ये सारे Features आपको यहाँ पर ऐड ऑन मिलते हैं। इन फीचर से एक्स्ट्रा भी यहाँ पर कुछ Features ऐड ऑन हो जाते हैं, उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर आपको बेसिकली जो अपडेट किया गया है ना, स्मार्ट वेरिएंट के अंदर जो कमी रह जाती है कि जो म्यूजिक सिस्टम वगैरह नहीं मिलता, वो सारे अपग्रेड्स यहाँ पर आपको मिल जाते हैं। और भी कुछ Features हैं जो कि यहाँ पर ऑफर किए जाते हैं। कल वाली वीडियो के ऊपर एक दो लोगों ने कमेंट किया था कि इसके अंदर म्यूजिक सिस्टम मिलता है या नहीं मिलता, तो उस वेरिएंट के अंदर नहीं मिलता, इस वेरिएंट के अंदर आपको म्यूजिक सिस्टम भी मिल जाता है। तो यहाँ पर आपको 7 इंचेस का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलता है हरमन की तरफ से, 17.78 सेंटीमीटर वाला।
Plus Android Auto, Apple CarPlay मिलता है, क्रूज कंट्रोल भी आपको यहीं से मिलेगा, चार स्पीकर्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल ORVMs भी मिल रहे हैं, साथ में ऑटो फोल्ड ORVM भी हैं, ये ये वाला फीचर भी आपको यहाँ पर मिल रहा है। रिवर्स कैमरा पार्क असिस्ट आपको यहाँ पर मिल रहा है, जबकि जो स्मार्ट मॉडल था वहाँ पर आपको सिर्फ सेंसर्स मिल रहे थे अल्ट्रासोनिक, यहाँ पर आपको कैमरा भी मिल जाता है। उसके बाद में आपको यहाँ पर स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स मिल जाते हैं, यहाँ पर आपको ऑडियो वाले कंट्रोल्स मिलते हैं, जबकि स्मार्ट मॉडल के अंदर आपको इंफोटेनमेंट सॉरी जो क्लस्टर मीटर है उसको ऑपरेट करने के लिए कंट्रोल्स मिलते हैं। तो यहाँ पर आपको दोनों चीज़ मिल जाएगी, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिल जाएगी, वॉइस कमांड मिल जाएगा फ़ोन और मीडिया के लिए, शार्क फिन एंटेना भी यहाँ से मिल रहा है, साथ ही leather smart e shifter for DCA, जो DCA होगा उसका जो शिफ्टर है यानी कि जो गियर नॉब है वो आपको लेदरीट वाला मिलेगा। पैडल शिफ्टर्स आपको यहाँ पर मिल जाते हैं DCA के साथ में। इलेक्ट्रिक टेम्परेचर कंट्रोल है, grand centre console with armrest, जो बीच वाला पूरा कंसोल है वो ग्रैंड यानी कि टॉप मॉडल जैसा आपको यहाँ पर मिलेगा। फोर स्पोक के अंदर इल्यूमिनेटेड डिजिटल स्टीयरिंग व्हील, यहाँ पर आपको फोर स्पोक मिलेगा, जबकि जो नीचे वाला मॉडल था वहाँ पर आपको फोर स्पोक नहीं मिलता। यहाँ पर आपको यूएसबी मोबाइल चार्जर मिल जाएगा टाइप ए और टाइप सी दोनों के लिए। TPMS भी आपको यहाँ से ऑफर किया जा रहा है और डुअल टोन के अंदर फुल व्हील कवर्स भी यहाँ से आपको मिल जाएंगे। हालांकि जो व्हील्स हैं वो 16 इंचेस रहने वाले हैं, बट फुल व्हील कवर आपको डुअल टोन के अंदर मिलेंगे। साथ ही यहाँ पर आपको touch based HVAC control panel मिल जाएगा, जबकि base model के अंदर आपको मैनुअल वाला मिलता है। यहाँ पर आपको touch based HVAC panel offer किया जा रहा है। तो ये कुछ Features हैं जो कि यहाँ पर आपको Pure Plus के अंदर मिल जाएंगे। और अगर आप यहाँ पर एक चीज़ नोटिस करेंगे तो बेसिकली जो यहाँ पर अपग्रेडेशन किया गया है ना, वो यहाँ पर इसके infotainment system, music, connectivity options, ये ऐसे तमाम Features हैं जो कि यहाँ पर ऐड ऑन किए गए हैं। और अगर देखा जाए जो कि हम डेली नेसेसिटी के अंदर यूज़ करते हैं ना, वो सारे Features आपको इस मॉडल के अंदर मिल जाते हैं। सो जो लोग चाह रहे हैं कि उनका बजट ज़्यादा ऊपर नहीं है, तो जो Pure Plus variant है वो भी काफ़ी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी variant बन जाएगा। अभी इसकी प्राइसिंग नहीं आई है, प्राइसिंग आने के बाद कॉन्फिडेंटली कहा जा सकता है कि ये वैल्यू फॉर मनी variant है। सो, दोस्तों आपको ये मॉडल कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।